Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, 2213 post Bihar Daroga का जो पीटी एग्जाम 26 दिसंबर 2021 को लिया जाएगा। फ्रेंड्स, उसके लिए महेश कुमार वर्णवाल का जो प्रैक्टिस बुक आया हुआ है उसका सेट नंबर 4 इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने सेट नंबर 1 से लेकर के सेट नंबर 3 तक को कवर कर लिया था। तो फ्रेंड्स, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, इन सभी वीडियोज़ का लिंक आपको आज की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, ताकि जब भी इसी तरह का कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अभ्यास प्रश्न पत्र संख्या 4 यानी कि प्रैक्टिस सेट नंबर 4 का पहला प्रश्न देखिए। पहला प्रश्न है कि वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2020 में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है। देखिए फ्रेंड्स, जब भी आप किसी भी रिपोर्ट को पढ़िए आपको यह जानना आवश्यक है कि वह रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है, उसमें प्रथम स्थान पर कौन सा देश है और भारत का स्थान उस इंडेक्स में क्या है। तो देखिए, ये जो वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक है यह जारी किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, यानी कि विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। और देखिए 2020 में भारत का जो स्थान इसमें रहा था 112वां रहा था, प्रथम स्थान पर आइसलैंड रहा था। 2021 की अगर बात करें तो इसमें भारत का स्थान जो है 140 है और 2021 में सबसे आखिरी पायदान पर जो है अफगानिस्तान है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। और फ्रेंड्स, इससे पहले हम लोगों ने एडुटेरिया का जो वॉल्यूम 3 आया हुआ है उसका संपूर्ण करंट अफेयर को हमने एक ही वीडियो में कवर किया हुआ है। साथ ही साथ साइंस के सभी प्रश्नों को हमने एक ही वीडियो में कवर किया हुआ है। 2008 से लेकर के अब तक जितने भी बिहार दरोगा में प्रश्न पूछे गए हैं उनको सब्जेक्ट वाइज हमने कवर किया हुआ है। हिस्ट्री का अलग, पॉलिटी का अलग, ज्योग्राफी का अलग, साइंस का अलग, उन सभी वीडियोज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जरूर देख लीजिएगा। पिछले साल के जितने भी बिहार दरोगा के क्वेश्चन पेपर हैं उनको भी मैंने कवर करवा दिया है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसे प्लास्टिक मुद्रा कहा जाता है। तो प्लास्टिक मुद्रा कहा जाता है क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड को। तो right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि भारत में अखबारी कागज, प्रश्न को जरा ध्यान से पढ़िएगा, अखबारी कागज पूछा गया है कि प्रथम मिल कहाँ स्थापित की गई थी। देखिए वैसे अगर आपसे पूछा जाए कि कागज का पहला कारखाना, तो कागज का पहला कारखाना जो है यह 1716 ईस्वी में मद्रास में स्थापित किया गया था, जो कि असफल रहा था। उसके बाद सत्रह सौ उन्यासी में, उसके बाद सत्रह सौ उन्यासी में सफल कारखाना जो है लखनऊ में लगाया गया था। यहाँ अखबारी कागज पूछा गया, तो अखबारी कागज जो है यह मध्य प्रदेश के नेपानगर में, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका Madhya Pradesh, option number B हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि कृषि क्षेत्र में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, देखिए एन पी के नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम के प्रयोग का अनुपात कितना है।
तो यह रेशियो कितना हो जाएगा? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चार दो एक के रेशियो में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से सब, निम्नलिखित में से बम्बई का संस्थापक कौन था? देखिए फ्रेंड्स, इससे पहले महेश कुमार बर्नवाल का हमने set number one, set number two और सेट नंबर थ्री कवर किया हुआ है। देख लीजिएगा, बहुत ही बढ़िया सेट है, बिल्कुल बिहार दरोगा का जो पैटर्न है उसी पर आधारित यह सेट है। तो देखिए बम्बई की जो स्थापना किया है ये क्या है, गेराल्ड अंगियार ने, ठीक है। तो right answer option number C हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सांख्य दर्शन का प्रतिपादन किसने किया था? तो देखिए सांख्य दर्शन का प्रतिपादन जो है ये किसने किया था? तो ये कपिल मुनि ने किया था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। पतंजलि ने योग का प्रतिपादन किया था। गौतम ऋषि जो है इन्होंने न्याय दर्शन का, जैमिनी ने, जैमिनी ने बताइए ये किन, इन्होंने किनका किया था? तो पूर्व मीमांसा का इन्होंने प्रतिपादन किया था। भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था? विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत Michael Faraday, fountain pen Waterman और भाप इंजन पूछा गया तो ये जेम्स वाट हो जाएगा। यहाँ आप देख रहे हैं डायमलर, डायमलर बताइए दहन इंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2020 का विषय क्या है। सबसे पहले जानिए कि विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया कब जाता है। तो देखिए ये जो मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 7 जून के दिन मनाया जाता है। पहली बार ये कब मनाया गया था? तो पहली बार ये मनाया गया था 2019 में, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे 2019 में यह पहली बार मनाया गया था। और देखिए यहाँ आपसे 2020 का थीम पूछा गया, तो 2020 भी याद रखना है और 2021 भी आपको याद रखना है। 2021 में इसका थीम क्या है? तो 2021 में इसका थीम है safe food today for a healthy tomorrow, और 2020 में फूड सेफ्टी एवरीवन्स बिजनेस, यानी कि खाद्य सुरक्षा सभी का सरोकार, ठीक है। चलिए ये 2020 का थीम है। 2021 का मैंने आपको बताया कि safe food today for a healthy tomorrow. उसका देखिएगा कि भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो फ्रेंड्स ये ली गई है दक्षिण अफ्रीका से। अच्छा, संविधान संशोधन जो है ये किस भाग में दिया गया है, साथ ही साथ आप अनुच्छेद भी कमेंट करके बताइएगा। तो भाग और अनुच्छेद आप जरा कमेंट करके मुझे बता दीजिए। उसके बाद देखिएगा कि कार्यपालिका एवं न्यायपालिका का पृथक्करण किस अनुच्छेद से संबंधित है। तो देखिए फ्रेंड्स राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अनुच्छेद 50। देखिए अनुच्छेद 51 जो है ये भारत की विदेश नीति से संबंधित है। इसमें जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति और स्वतंत्रता की अभिवृद्धि से संबंधित यह आर्टिकल है 51। अगर हम 51 ए की बात करते हैं तो यह मौलिक कर्तव्य दिया गया है इसमें, और आर्टिकल 49 जो है इसमें राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारतीय पुरातत्व संरक्षण की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसकी स्थापना जो है कब की गई थी? तो 1861 में, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए नारियल का खाने योग्य जो भाग होता है वो कौन सा होता है? नारियल का खाने वाला भाग, तो ये फ्रेंड्स भ्रूणपोष होता है, ठीक है, भ्रूणपोष याद रखेंगे।
उसके बाद देखिए रेखीय समिति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? रेखीय समिति का संबंध जो है ये अप्रत्यक्ष कर से है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि दीन इलाही की शुरुआत किसने किया था? तो देखिए दीन इलाही की शुरुआत अकबर ने किया था। कब किया था? तो पंद्रह में किया था, इसको भी आपको ध्यान रखना होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक तरफ सूची वन में धातु दिया गया है, सॉरी ये दिया गया है कि इनमें से सूची टू में कौन सा धातु है, कौन सा अधातु है, उपधातु और मिश्र धातु। बताइए इसमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो चलिए एक एक करके हम मिला लेते हैं। तो देखिए धातु हो जाएगा प्लेटिनम, अधातु हो जाएगा इसमें से ब्रोमीन, उपधातु हो जाएगा आर्सेनिक और मिश्र धातु हो जाएगा कांसा। तो ये बिल्कुल क्रम से दिया गया है एक दो तीन चार। तो देखिए एक दो तीन चार ऑप्शन नंबर सी में है एक दो तीन चार। भारत विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ का सदस्य किस वर्ष बना था? तो डब्ल्यू टी ओ की स्थापना जो हुई थी ये एक उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी और इसी साल से जो है भारत सदस्य है, तो राइट आंसर इसका उन्नीस सौ पंचानवे हो जाएगा। देखिए हेडक्वार्टर इसका जेनेवा में है और हाल ही में डब्ल्यू टी ए की जो हेड बनी है, पहली बार किस कोई महिला बनी है, इनका नाम है नगोजी अंकोजो इवेला। ये नाइजीरिया की हैं फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे इनका नाम। उसके बाद देखिए गुप्त काल में सोने के सिक्कों को किस नाम से जाना जाता था? तो सोने के सिक्के को दीनार कहा जाता था, ठीक है, और चांदी के सिक्के को रुपया का कहा जाता था, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि पौधे द्वारा नाइट्रोजन किस रूप में प्राप्त किया जाता है? तो ये नाइट्रेट के रूप में, ठीक है, किस रूप में? नाइट्रेट के रूप में, ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस समूह को विश्व बैंक की रियायती ऋण देने वाली खिड़की या उदार ऋण खिड़की कहा जाता है? तो ये किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन को, यानी कि आईडीए इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि कोविड नाइन्टीन के इलाज हेतु भारत का पहला प्लाज्मा बैंक जो है कहाँ स्थापित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये किया गया दिल्ली में। Option number D right answer हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रस्तावित हुआ था? तो देखिए इसकी जो पुष्टि की गई थी ये 1920 के नागपुर अधिवेशन में किया गया था। और असहयोग आंदोलन स्टार्ट कब हुआ था? तो 1 अगस्त 1920 को हुआ था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ये नागपुर अधिवेशन हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील जो है ये विक्टोरिया झील है और इसी झील से नील नदी का उद्गम हुआ है, नील नदी का उद्गम, ठीक है, विक्टोरिया झील से। उसके बाद देख लीजिएगा कि संसद में सर्वप्रथम अविश्वास प्रस्ताव किसके द्वारा लाया गया था? तो सबसे पहले यह जो अविश्वास प्रस्ताव है यह लाया गया था उन्नीस में, किनके द्वारा? तो फ्रेंड्स लाया गया था जेबी कृपलानी के द्वारा, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के खिलाफ, तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस जो है यह प्रत्येक वर्ष 22 मई के दिन मनाया जाता है। और इस वर्ष इसका थीम था we are part of the solution, theme ध्यान रखेंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? हॉर्नबिल मनाया जाता है नागालैंड में, ठीक है फ्रेंड्स। और देखिए लाई हरोबा पूछा जाता है, लाई हरोबा, तो लाई हरोबा मनाया जाता है कहाँ पर? तो मणिपुर में। इसको भी आप ध्यान रखेंगे, मणिपुर में लाई हरोबा मनाया जाता है। उसके बाद देखिए किस युद्ध के बाद शेर खां को शेर शाह की पदवी दी गई? पहले इसका नाम शेर खां था, बाद में चौसा का युद्ध जीतने के बाद इसने शेर शाह की पदवी धारण की थी। ध्यान रखेंगे चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस में हुआ था, तो ये चौसा का युद्ध हो जाएगा। बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध 1540 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, और किसके बीच हुआ था? तो हुमायूं और शेरशाह के बीच। बीबी का मकबरा कहाँ अवस्थित है? बीबी का मकबरा जो है यह औरंगाबाद में है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि घेंघा रोग किस ग्रंथि के बढ़ने के कारण होता है? तो ये होता है किसके कारण से? तो थायराइड ग्रंथि। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि रिसर्जेंट लिमिटेड इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इस पुस्तक को लिखा है किसने? तो बिमल जलान ने। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बिमल जलान ने लिखा है। ये आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं। संविधान में विनियोग विधेयक की चर्चा किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? देखिए सरकार द्वारा संचित निधि से रकम निकासी को मंजूरी देने के लिए संसद में प्रस्तुत विधेयक को विनियोग विधेयक कहा जाता है। और फ्रेंड्स विनियोग विधेयक जो है यह किस आर्टिकल के अंतर्गत है? तो ध्यान रखेंगे अनुच्छेद 114 के अंतर्गत है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि किसी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच की समय अवधि कितनी होती है? तो यह आसान क्वेश्चन है, 90 मिनट 90 मिनट का होता है। प्राथमिक क्षेत्र ऋण यानी कि प्रायोरिटी सेक्टर लीडिंग के अंतर्गत प्राथमिकता है, यहाँ पर देखिए प्राथमिकता है, ठीक है, के अंतर्गत वाणिज्यिक बैंकों को कितने प्रतिशत ऋण प्राथमिक क्षेत्र को देना होता है? तो ये देना होता है कितने? 40 प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कथन दिया गया है और फिर यहाँ पर देखिए रीजन भी दिया गया है और यहाँ कूट से आपको आंसर चुन करके बताना है, ठीक है। चलिए देखिए कथन कह रहा है कि हिमालय से निकलने वाली नदियाँ बारहमासी होती हैं, बिल्कुल ये करेक्ट कहा, कहा गया है। और हिमालय की नदियों का जो जल प्राप्ति होता है ये बर्फ के पिघलने से और वर्षा होने से दोनों के कारण होता है जल की प्राप्ति, तो ये भी सही है और बिल्कुल ये सही व्याख्या कर रहा है कथन का। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है यानी कि रीजन जो है ये कथन का बिल्कुल सही व्याख्या कर रहा है। सूर्य ग्रहण किस तिथि को होता है? तो फ्रेंड्स सूर्य ग्रहण जो होता है ये होता है अमावस्या के दिन और चंद्र ग्रहण पूर्णिमा के दिन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, केंद्र राज्य संबंधों को किस अनुसूची के अंतर्गत शामिल किया गया है?
तो फ्रेंड्स ये है सातवीं अनुसूची में। सातवीं अनुसूची में जो है आपको याद होगा संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि हीरो टू एनिमल्स अवार्ड 2020 किसे दिया गया। अब देखिए 2020 यहाँ पर पूछा गया है, 2020 हो जाएगा इसमें से नवीन पटनायक जो कि उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं उनको। 2021 अब याद रखना है, 2021 क्या हो जाएगा, चिरंजीवी नाथ सिन्हा, चिरंजीवी नाथ सिन्हा, ठीक है, नाम याद रखेंगे इनका, 2021 में इनको दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता प्राप्त होने के बाद भी कौन सा देश पुर्तगाल के अधीन रहा था? तो फ्रेंड्स ये गोवा रहा था। तो देखिए इसमें से गोवा हो जाएगा, गोवा को और दमन और दीव को जो है 18 दिसंबर 1961 में जो है पुर्तगालियों से मुक्त कराया गया था। उसके बाद देखिए उच्च दाब वाली हवाएं जो केंद्र से बाहर की ओर, केंद्र से बाहर की ओर, ठीक है, चलती हैं, उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है प्रतिचक्रवात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस रोग में रक्त का थक्का नहीं बनता है? तो ये रक्त कौन सा, ये रोग कौन सा है जिसमें रक्त का थक्का नहीं बनता है? तो ये हीमोफीलिया है। उसके बाद देखिएगा कि वित्तीय क्षेत्र में सुधार निम्नलिखित में से हेतु किस समिति का गठन किया गया था? तो वित्तीय क्षेत्र में सुधार हेतु इनमें से कौन सा समिति गठन किया गया था? तो एम नरसिम्हन समिति और रघुराम राजन समिति। तो ए और बी दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि रैयतबाड़ी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? रैयतबाड़ी बंदोबस्त थॉमस मुनरो के द्वारा मद्रास प्रेसिडेंसी में और बम्बई प्रेसिडेंसी में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए टी ट्वेंटी क्रिकेट में हैट्रिक लेने वाले पहले भारतीय पुरुष गेंदबाज कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स ये दीपक चहर बने हैं, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि जनहित याचिका दायर की जा सकती है। तो जनहित याचिका जो है ये सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट में, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों में दायर की जा सकती है। ए और बी दोनों राइट आंसर हो जाएगा। इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इमली में टार्टरिक एसिड पाया जाता है, ध्यान रखिएगा टार्टरिक एसिड। अंगूर में भी टार्टरिक एसिड पाया जाता है। चक हाओ, देखिए एक ब्लैक राइस है ये चक हाओ, जिसे जीआई टैग प्रदान किया गया है, ये किस राज्य से संबंधित है? तो चक हाओ आपसे पूछा जाएगा, ये है मणिपुर का, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो अणुओं की चाल बढ़ जाएगी, ध्यान रखेंगे चाल जो है बढ़ जाएगी। नेक्स्ट देखिएगा कि अठारह के विद्रोह में बरेली का नेतृत्व किसने किया था? तो बरेली से किसने किया था? तो याद रखेंगे फ्रेंड्स, बरेली से खान बहादुर खान ने किया था। लियाकत अली ने कहाँ से किया था? तो इलाहाबाद से किया था, ठीक है फ्रेंड्स। मौलवी अहमदुल्ला ने फैजाबाद से और तात्या टोपे कानपुर से। अगला क्वेश्चन देखिए कि एका आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? देखिए एका आंदोलन जो था यह किसान आंदोलन था और इसका नेतृत्व जो है, इसके जो प्रमुख नेता थे ये थे मदारी पासी और सहदेव, ठीक है, मदारी पासी और सहदेव। तो देखिए मदारी पासी का यहाँ पर नाम दिया गया है, सहदेव का भी नाम आपको ध्यान रखना है।
वर्षा की समान मात्रा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो फ्रेंड्स इनको कहा जाता है आइसोहाइट, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आइसोहाइट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो ये किया गया था बी एन राव के द्वारा। ध्यान रखेंगे किसके द्वारा? बी एन राव के द्वारा। उसके बाद देखिए नीति आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? तो नीति आयोग का गठन जो है योजना आयोग के स्थान पर 2015 में किया गया था। भारत के प्रधानमंत्री नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं, वर्तमान में राजीव कुमार इसके उपाध्यक्ष हैं। देखिए निम्न में से कौन सी धातु खनिज नहीं है? तो इसमें से धातु खनिज कौन सी नहीं है? तो फ्रेंड्स ये जिप्सम हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा मिलान करना है, तो देखिए राष्ट्रीय राजमार्ग वन जो है ये आपका क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा दिल्ली से अमृतसर। उसके बाद राष्ट्रीय राजमार्ग टू दिल्ली से कोलकाता, राष्ट्रीय राजमार्ग फोर जो है ये हो जाएगा मुंबई से चेन्नई, और एट जो है ये हो जाएगा दिल्ली से मुंबई। तो ये आप आप लोग मिला लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि अजय वारियर सैन्य अभ्यास किन दो देशों के मध्य संपन्न हुआ है? तो अजय वारियर जो है या किसके बीच है? तो भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच का, ठीक है फ्रेंड्स। और उत्तराखंड में इसका जो है उत्तराखंड के चौबटिया में इसका आयोजन किया गया है 2021 में, तो भारत और यूके हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा कि समतल कोण का मात्रक क्या है? ये समतल कोण है और एक सॉलिड एंगल पूछा जाता है, ठीक है, सॉलिड एंगल। समतल कोण का जो होता है वो रेडियन होता है। क्या होता है? रेडियन होता है। रेडियन कहाँ दिया गया? ऑप्शन नंबर डी में। और सॉलिड एंगल का एस्टेरेडियन होता है। क्या होता है? एस्टेरेडियन होता है। तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे। किस शासक ने पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाया था? तो ये चंद्रगुप्त प्रथम ने भी बनाया था और समुद्रगुप्त ने भी बनाया था, तो ए और बी दोनों हो जाएगा। एक पिकोग्राम कितने ग्राम के बराबर होता है? तो देखिए पिको में कितना होता है, तो ध्यान रखेंगे पिको में ten to the power minus twelve होता है, ten to the power minus eighteen होता है एटो में। किसमें होता है? एटो कहा जाता है। Ten to the power minus fifteen जो है इसको कहा जाता है फेमटो। इसको क्या कहा जाता है? फेमटो कहा जाता है। और ten to the power twelve को क्या कहा जाता है? तो इसको टेरा कहा जाता है। तो सबको आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि सेम क्वेश्चन है, देखिए रिपीट हो गया दो बार स्कैन करने के दरमियान। देखिए वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा है? तो अभी मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि 2020 में भारत का स्थान रहा था 112वां और 2021 में भारत का स्थान रहा 140, ठीक है। तो दोनों को आप ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिए थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? तो इसका आधार वर्ष 2011-12 है, ध्यान रखेंगे। राष्ट्रपति किसके सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है? तो देखिए प्रधानमंत्री की नियुक्ति आर्टिकल 75 के तहत जो है राष्ट्रपति करते हैं और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति ही करते हैं अनुच्छेद 75 के तहत। तो ये प्रधानमंत्री हो जाएगा option number B. Next question देखिए कि निम्नलिखित में से अफ्रीका के पश्चिमी तट पर कौन सी महासागरीय धारा बहती है?
तो ये बेंगुला धारा हो जाएगा। उसके बाद देखिए पटाखे का हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो फ्रेंड्स ये किसके कारण से होता है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। और लाल रंग हो जाएगा स्ट्रोंशियम के कारण, तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद देख लीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि किस संविधान संशोधन द्वारा दल बदल विरोधी कानून का प्रावधान किया गया है? तो ये हो जाएगा आपका बावनवा संविधान संशोधन जो कि 1985 में हुआ था, ठीक है। और अनुसूची पूछा जाएगा तो दसवीं अनुसूची ध्यान रखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आगे बढ़ते हैं कि शक संवत कब चलाया गया था? तो ये अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क के द्वारा चलाया गया था, ठीक है। कुषाण वंश का सबसे प्रतापी शासक था कनिष्क, इसी के द्वारा चलाया गया था। उसके बाद देखिए प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग की किसके अध्यक्षता में गठित किया गया था? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, काका साहब कालेलकर के नेतृत्व में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि पाल वंश की राजधानी कहाँ थी? तो पाल वंश की स्थापना किसने किया था? गोपाल ने किया था। और इस वंश का सबसे प्रतापी शासक धर्मपाल था, मुंगेर राजधानी थी इनकी। हैजा के टीके की खोज किसने किया था? तो ये क्या था? रॉबर्ट कोच ने। उसके बाद देखिएगा कि भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन अधिकृत है? तो ये वित्त मंत्रालय है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए केंद्रीय अन्वेषण bureau, central bureau of investigation यानी कि सीबीआई का प्रमुख किसे बनाया गया है? तो फ्रेंड्स अब जो बनाया गया है ये कौन बनाया गया है? तो सुबोध कुमार जायसवाल, सुबोध कुमार जायसवाल नाम इनका याद रखेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये की गई थी 1975 में, ध्यान रखेंगे 1975 में। उसके बाद देखिए किस स्थान, किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार होता है? तो ये होता है प्रधान मध्याह्न रेखा, option number A right answer इसका हो जाएगा। देखिए राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि जो है किसने दी थी? तो ये दिया था अकबर द्वितीय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने किया था, सॉरी कब की गई थी? तो याद रखेंगे फ्रेंड्स ये कब किया गया था? तो सत्रह सौ चौरासी में किया गया था विलियम जोन्स के द्वारा। उसके बाद देखिए मिलान करना है, लैक्टिक अम्ल हो जाएगा आपका किसमें? तो ये दूध में, एसिटिक अम्ल हो जाएगा सिरका में, सिट्रिक अम्ल नींबू में, और ब्यूटेरिक अम्ल जो है ये दुर्गंधयुक्त मक्खन में। तो इसको आप लोग मिला लेंगे अब, ठीक है। चलिए पटना उच्च न्यायालय के वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो संजय करोल है। इसकी स्थापना कब हुई थी पटना हाई कोर्ट की? तो 1916 में हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि नीदरलैंड की राजधानी कौन सी है? तो ये एम्स्टर्डम है, याद रखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए पुर्तगाल की लिस्बन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि विधानसभा के सदस्य विधान परिषद में लगभग कितने सदस्यों को निर्वाचित करते हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा एक बटा तीन। उसके बाद देखिएगा कि भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ है?
तो ये फ्रेंड्स भोपाल में है। टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? तो टाइटन शनि का है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए खिलजी वंश के किस शासक ने अस्थायी सेना रखना प्रारंभ किया था? तो ये किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि किस नेता को मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है अरुण जेटली जी को, जॉर्ज फर्नांडिस को और सुषमा स्वराज सभी को। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिएगा क्वाड का समूह सदस्य नहीं है, तो क्वाड में भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान है, ठीक है, ये चार देश हैं, इसमें फ्रांस नहीं है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो ग्रीन हाउस गैस मीथेन है, सीएफसी है, नाइट्रस ऑक्साइड है, उसके बाद ओजोन भी है, हाइड्रोजन इसमें नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से किस राज्य में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या शेष राज्यों से अधिक है? तमिलनाडु में कितना है? तो फोर्टी, तमिलनाडु में देखिएगा कितना है, तो तमिलनाडु में थर्टी नाइन है, महाराष्ट्र में फोर्टी एट है, पश्चिम बंगाल में फोर्टी टू है और बिहार में चालीस है। तो सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र हो जाएगा। सर्वाधिक जनघनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व तो 2011 की जनगणना के अनुसार किसका है? तो ये बिहार का है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक क्रम याद रखना है। देखिए अब यहाँ पर अगर आपको क्रम नहीं होगा याद तो कंफ्यूजन होगा। बत्तीसवां टोक्यो में हुआ, ठीक है, तो टोक्यो जापान। तैंतीसवां होगा कहाँ पर? तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में। चौंतीसवां कहाँ होगा? और ये देखिए तैंतीसवां होगा 2024 में, चौंतीसवां लॉस एंजलिस यूएसए में 2028 में, और पैंतीसवां जो होगा फ्रेंड्स ये 2032 में ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो ये समाचार पत्र कौन सा था बताइए। तो फ्रेंड्स ये था बंगाल गजट, ठीक है, 1780 में स्टार्ट किया गया था किसके द्वारा? तो जेम्स अगस्टस हिक्की के द्वारा। उसके बाद देखिए अम्लीय घोल का पीएच मान, देखिए पीएच स्केल पर सात जो होता है न्यूट्रल होता है, सात से अधिक क्षारीय होता है और सात से कम जो होता है वो अम्लीय होता है। तो अम्लीय पूछा गया तो सात से कम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। क्षारीय पूछा जाता तो सात से अधिक होता। शिशु वध प्रतिबंध किस गवर्नर जनरल या वायसराय के समय लागू हुआ था? तो ये सर जॉन शोर और लॉर्ड वेलेजली, ये और भी दोनों के समय हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि सतपुरा टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो सतपुरा जो है ये एमपी में है, मध्य प्रदेश में है। देखिए फरवरी 2020 से बैंक जमा पर बीमा सुरक्षा कवर एक लाख रुपए से बढ़ा करके कितना कर दिया गया है? तो ये एक से बढ़ा करके अब पाँच लाख कर दिया गया है।
कौन सी कंपनी देश भर में बी एस सिक्स ईंधन की आपूर्ति शुरू करने वाली देश की पहली कंपनी है? पहली है इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स ये हो जाएगा भारतीय तेल निगम आईओसी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि मिलान करने वाला है। देखिए दिलवाड़ा का जो मंदिर है ये राजस्थान के माउंट आबू पर है, लिंगराज उड़ीसा में है, मीनाक्षी मंदिर तमिलनाडु में है और महाकाव्य मंदिर जो है ये मध्य प्रदेश में है। तो इसको अब आप लोग मिला लीजिएगा। चलो उसके बाद देखिएगा कि यूरोप की कौन सी नदी कोयला नदी के नाम से जानी जाती है? तो फ्रेंड्स ये है राइन नदी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि भारत में उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं कहाँ पर? तो प्रायद्वीपीय पठार में, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि महाभारत का प्रारंभिक नाम क्या है? तो जय संहिता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मिलान करना है, पूनम यादव का संबंध किस खेल से है बताइए? तो ये क्रिकेट से है। अजय ठाकुर कबड्डी से, तजिंदर पाल सिंह तूर एथलेटिक्स से, मैनुअल फेडरिक्स जो है ये हॉकी से, ठीक है। तो इसको मिला लीजिएगा, मेरे ख्याल से राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किसकी अध्यक्षता में तैयार की गई थी? तो ये किया गया था डॉक्टर कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में। उसके बाद देखिए ओडिशा किस वर्ष बिहार से अलग हुआ था? इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए, अपना स्कोर भी लिख दीजिएगा साथ ही साथ। चलिए उसके बाद देखिएगा कि यदि अश्व एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही गिरने की आशंका क्यों रहती है? बताइए। चलना जब प्रारंभ कर दे तब, तो ये एकाएक चलना प्रारंभ कर देगी तो ये हो जाएगा आपका विश्राम जड़त्व के कारण, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपना स्कोर कमेंट कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिएगा।